जी राजदी पचेन जी है, उलपाड, सरस्डाम, जुला सुरत में इंखरे हों, पाच्छी किलोंडर पर समंदर किनारा है, जी राजदी पालन के लिए उसमें जीवा की खेती होती है, एने खुला को परा सॉलिटी लैंड है, और उन्होंने बहाँ सी मिटी लाकर यहां भर दिया, और यह बहुत बढ़ा बढ़िया, मौली का खुट फोरिष्क मौले इंखरा कर दिया, अभी आपने देखा किष्टी बार के धान के खिती आपने देखी केल्स देखा, अभी यहां जो पंचस्टरी फुर्ट पर्ट मौले हैं, यह लगबभाई ठालता है, इसमें सारे फालक्वेट लगाया है, तो यहां का जो बारिष है, बहुत तेज बारिष्क खिती है, और भूमी पानी पकड़ने वाली है, जितनी है, क्योंकि वहां सार्थ है, पानी छोरती ही नहीं, तो जैसी बारिष होता है, पानी भरते रहता है, तो यह जो खाली है, मैंने तहां का कि भई, जो खाली जगा है, वो पानी भर जाता है, जिसको पानी अच्छा लगता है, वो फ अब वही बताएं कि रादी जी कि उसके परणा अभी क्या है कब लगाया तैसे बिस पाहं से लाए बाक्मत्री के जाए और परणाम के आए नास्कार किसार मित्रों कि जन्रल मॉडल पंस्टरी जन्रल मॉडल है और इसको कड़ी धाइं-3 साल फूरे हुने आए यहां सलाइन नेन होने की वज़े से पानी वाटर लगी होता है तो हमने गुरी जी के कहने पर इसके अंदर बाक्मत्री जाए और यही पानी बढ़ा है जो खेती होरी वो उसको करें यहां यहां युकी सहिश्टा भी जुणा यहां अदर सुबहस पाले कर किशान यहां से पांस और इसके अंदर के बवाई किया है बासमतिग और हमेरे पांस जब जब टाइम मेला तब बवाई करते गहें इतना सा चार एकर का प्रोट के अंदर हमने करीब एक महिना लगा यहां दान गिया करने की cambi कि आप मिद पीध चिसकी अंदर स्रीट जाला हुए मैं कर tecn only आपके दाला हुए और में कशी बढ़ीं दानने यहां यहां जी सथीवज डाला है और बहुत ही बढ़ दान है अभी तक मैंने इसके अंदर भंग यमिडृ आर्ठूर向alth Thai professionate ऑज और स तिन साल के बार जिवाम ज़ुद जरूद नहीं रहती है वह यहां पर दिखाई दे रहा है क्योंकि यह अभी करिब करिब दो मेने का होने आया है और हमने पुझी ज्यादा इस पर डाला नहीं है क्योंकि इन साल से सुभास वाले कर खुशी के अंतगत हो रहा है उसलिए अभी जा कुष्टे लेरी हैं सामंदर किनारा चाहें तमिल नादु हो पिरल आहूं कांडरे प्रदेशु या पूरी सा आताम विस्ति जंगाल या माहरास्ट्र गुजात आपको मालूम है कि सलाइन लेंडे पुरी तरह पानी पुरे भर पे रहता है अती बारिश होती है घ अर हमने चया पर ज्यदुक्ते बादा पानी से ले हुचै बेड और नीच नाली ये नया महां हमने मॉडल खोड़े कर गजै है ऐड़ फिट अ और चे फित नाली या साथ फित नाली नाली में धान पणन की खेती होते हैं शिंगणा भी हम लगाते हैं उसके नालिय में मस्री विलालते हैं तो नालिय में वुप स्थान में पर्योग हुआ है अब इसका अनुकरम मुझे रगता है पुरे स्पेक में पुरे भारत मुनाते हैं केवल कोस्टल इसलिया में ज्यादा बारिश के जो नुकसान हो रहा है यहां बारिश कम थी लेकिन अभी Climate Chains माध्यन से जलोड You तो पानी पुरा भया होता है इस वज़े से फल्क्रेट मरते हैं मर से वह जिन्दा ने रहते तो यह बहुत आउश्चक हो गया है कि उचे बेड ले विश में बड़ी नाली नाली में धान की खेती या मश्री पालन हो या उसमें शिंगाडा की खेती हो तो दोनों तरब से हम जिंदा लगते हैं नहीं तो क्या होगा कि क्लामेट चेंज का प्रणाम इतना तीजी से हमें भोगत ना पढ़ रहा है कि खेती भी होने की संबावना महीं रही है इसलिए हमारा संदेश है कि सुभाश पालेकर खुश्य के अंतरगत जो पालेकर फुद पॉरिश के मॉडल ह खले करने पुश्य भारत में उसका के और यही तरीका है यहां आज कम बारिश होती थी वहाँ भी बेड उचे बेड और नाडी निकालना है और जहां आती वाशा होती है वहां तो निकालना ही है क्योंकि मानसुन की गती और जिश्रा बदल लिए है घनी घाती बारिश एक ग्यक्त विद्फनेbrachtएं आप जो भी इस इसका थाम जानते हैं सारे लगाएद इसको काजू भी लगाए है व्दाम भी लगाए चारोली भी लगाए ग्रीप दीर लगाया मंत बैसे संटरा लगा आपल लगाए बाइन है बोरसली है स्टारफूड है फिर जम्रुक है जामून है ड्रेगन फूट है गन्ना है हर चीद लगाई है वह लोग है मोसंभी है और चीद लगा है अंजीर है और कोई मिल्दा नाम आप बोलो और कोई बाकी रहे हैं सि कोई तो देख रहे हैं लेकिन मुझे याद नहीं आ रहा है नाडियर है जो सामने है फिर भी आद में इपनी सारी वेरेटी है अद्रक है काली हल्दी है आंबा हल्दर है नमस्कार किसान मित्रो देखो वाव अगड़ो सुभास पालेकर संसोधन केंद्र में तलाओं में भींडी होगी है और हमेरे एसपी के फार्मर है और हमेरे मार्केट में भी बहुत अच्छा सब कुछ बेतने आती है दिखाए प्रग्नाबेन आप भींडों के सीड्स ले रहे दिखाए और भींडी दिखाए और देखो ये दिखाए अच्छे से मैं नस्दीक आता हूँ देखे भींडी लाल भींडी सिधा करिए ये देखे रेड भींडी देखो पीछे भी प्रग्नाबेन हाट ले लीजे पीछे वाला दिखाए देगा ये देखे सारे भींडी बस यह बस ठीक है, यह पानी के अंदर देखो यह तलाव जो है उसमें उगा हुआ है, यह देखें सुभासपाले कर कुरूशी का चमतकार देखें, यहां पानी के एकदम तलाव के छोड पे इसकी मुली है, और यह पानी में डूबा हुआ था बारिस के अंदर, यह पाइप भी इना पिर इसो पर एक से एक चमतकार को देखने को मिलता है और देख सकते हैं कितनी सारी भिंडी यहां पे और कितनी बड़ी है यह Yog prohibdo है और टान्पर देख सकते है यह मेरा रिजला आ प्प यह जूने कि अब दख रहा है जह भंग्या अब बता यह बिंडी कितनी इंडी देखी वहां पीछे वो तो देड़ फूट लंबी है औरे वाव उसका भी वीडियो बना के बेदना पड़े का मेरे फार्मर को तो यह सब सुबास पालेकर कृष्षी के अंदर ही होता है और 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 अर्गेनिक में प्राकृतिक में यह सब चमतका नहीं मिलता है यह सि तो नमस्कार किसानमित्रो तो यह स्टार फूड है फिर जम्रूख है जामून है ड्रेगन फूट है गन्ना है हर चीद लगाई है वह लोग है मोसंभी है हर चीद लगाए है आम है पपनस है अंजीर है और कोई मतलब नाम आप बोलो और कोई बाकी रहे है ऐसी कोई चीज़ इसके रहे है तो देख रहे हैं लेकिन मुझे याद मी आ रहा है नारियर है जो सामने है फिर भी याद में इतनी सारी वेराइटी है अद्रक है काली चार वेराइटी उसकी पी डाली हुए है तो अभी जो धान है ऑ तीन महीना धान होगा हुए 可म इसमें सब्जी तो कर नहीं सकते तक हमने बेड बना दिये एक काली हल्दी का बना एक ली अजली के दो बना सक के दो बना सकारा अफरै नहां पन्त क्रती भाद होग be वार्वनों में 15 जानिवारी को रावर्ष यह सब निकालेंगे और स्ट्म्स पर उसलीकि करने वार्वेशं हुसी लेक भाट भीक ह्थिन में मिलेत लेना है जी रघन मिलेत लेना है जन्वरी में जो मिलेट आता है शबसे बढ़िया होता है क्योंकि उसमा कड़ी जिट चाहिए वो मिल जाती है ठीक है तो बेड़ के ओपर सब्सक्राइब लोग गुरूगा एक जगा क्या हो गया बीच में खाने के लिए रोटी मिल गई डाल मिल गई दाल मिल गई तेल मिल ग आपका आसिवाद है यह सब आपकी गुरूपा है हम तो खेती छोड़के बेठे दे गुरूजी अश्टाच हुआ और हम इस सब जानकारी पाए है और हमने इस सब कुछ किया तो इस सब उनिका ही है मैं तो सिप करता हरता हूँ मेरा एड्रस है मेरा नाम है राजदीपतेल म मैं सुरत गाउं सरस्त तैसी लोलपार्ट से बोल रहा हूँ और मेरा मुबाइल नंबर है 98251-21627 98251-21627 नमस्कार प्रणाम किसान बाढ़िए नमस्कार किसान मित्रो और मेरे टेरेस गार्डन के मित्रो देखिए सुबास पालेकर कुछी अंतगत टेरेस गार्डन के उपर एक ड्रेगन फूट के पेड़ पे कितने सारे ड्रेगन फूट आया है वो देख सकते हैं इसके अंदर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नव, दस, ग्यारा, बारा, और तेरा, चोदा, चोदा ड्रेगन फूट आया है यह इसके में रूट स्टोक, मदर रूट स्टोक है और उपर से जाके उसको फैलने दिया है उसके पहले जितने भी उसके अंदर से टीलर निकलते थे उसको हम कांट देते थे तो इस तरह से उपर जब तक नहीं पहुचा है उसके बाद में भी इसके टीलर रिंग जो आते है उसको कांटते रहने चाहिए और उसके बाद में उपर से उसको फैलने दिजिए तो तेरा ड्रेगन फूट आया है मेरे पास ड्रेगन फूट की अई भी दो वेराइटी रनिंग है और तिसरी वेराइटी हमने डाली है तो बहुत ही सांदार ड्रेगन फूट यहां पे आ रहे हैं सभी लगा दिये हुए इस तरह से बहुत अच्छे लगते हैं और इदर देखो ये टेरेस गाडन के अंदर भिंडी वगेरे है और तुरिया है मिर्ची है अभी नया प्लांटेशन किया है इसमें बेंगन, पापडी, मिर्ची, कोबीच, गेंदा, सिम्ला मिर्ची, फ्लावर, ऐसा नया है पूराना है ये सब मिर्ची के प्लांट है मिर्ची भी चारपांत तरकी है और यहां पे अंजीर का प्लांट है इस साइड में एल्ची का फोदा है अनार का पोदा है ऐसे बहुत सारे फोदे लगे हुए है मोसंबी है संत्रा है केला है पेशन फूड है पिंडी है दूद लिम्बू है और यह अम्रूत है अलहर है बहुत सारे है देखिए दूसरे भी इसके ओपर भी ड्रेगन फूट आने लगए है इसका में रूट से की गाया है हमने इसे ब्रांचिस होने दी दी है अभी यहां से ब्रांचिस हो रही है लेकिन यह ऊपर चले जाएगी ब्रांच तो हम उसको नहीं हम कट कर रहे है लेकिन उसके नीची की सारी ब्रांचिस हमने अटा दी है तो इस तरह से टेरेस गार्डन के ओपर भी बहुत अच्छा है यह देखिए सोलार पैनल के नीचे भी हमने अभी तैयार करना चालू किया है इसमें सबजिया लगाई है अभी खर अची केला है जीना इन केला है इमली है अमेरिकन इमली है इस टेरेस के बीचे यह तीन इच्वाले सेतूर है तो यह सब अभी यहां पानी बारिसका बंद हो गया उसलिए हम लोग ने ट्रिप चालू करने के लिए यह अपना फणसका है यह थाइलेंड हब है यह पेसन फू इस सब्जी बना के अभी हमने गुरुजी को इच्छा थी बालोड की सब्जी खानी के तो खिलाई थी यह बारेमासी आम है और यहां भी ने विले ज्यास के डाले है चालिय के डाले है दूदी के डाले का बैली डाली है've भेंडी भी कांच देंगे दूसरी बार की भींडी है भी तीसरी बार की लेंगे और इसका वीडियो भी रखेंगे और यह फीछे बैंगन है मुसंबी है बहुत सारी मुसंबी संतरा अफ पिर अपना وंप Меня पपिता भी डाला है पपिता भी हो रहा है तो सब कुछ टेरिस गार्डन के अंदर हो रहा है गिलोरी भी है गिलोरी गिलोर बोलते हैं गिलोर वो भी यहां पे है बहुत सारी सबजियां यहां पे है अभी यह सबजी सबस्त दिखने लगी कुछ दिनों के अंदर अभी ताजी लगाई है यह देखे कित्री बड़ी-बड़ी मिर्ची लगी है देखे बहुत बड़ी-बड़ी मिर्ची लगी है देखे तरतर की मिर्ची है एक गिलहर है गिलोडा बोलते हम लोग यह देखे मिगरा है लिंबू है ओल्ड स्पाइसी से इस सिताफल है यह पपनस है ऐसे कार किसान मीत्रों दुबारा आपको अलग से वीडियो बना के फिर से रखा जाएगा तो पेशन फूड लगाए और सो रुपय का एक पेशन फूड बाहर से लाएंगे और खानी पाएंगे इतना गंदा होता है अच्छा नहीं होता है घर का पेशन फूड खाईए अपना डे एस पीके